मुझा शूप्रबात मार्केट टैम्स के सभी दर्शक बंदू हो मैं करनल अजय जीयो अजय स्ट्रोमानीगुरू.com से आप से मुखाती बता हूँ आज 12 अक्टूबर सन 2021 आज की इस एपिसोड में हम चर्चा करेंगे राशियों के अदार पर आपका नाफानुकसान एवं एग्रो कमुटिटीज में क्या संभावना है कौन सी एग्रो कमुटिज में आस्तेजी की या मंदी की संभावना बन सकती है सबसे पहले राशियों के अदार पर आपका नाफानुकसान दोस्त चार तत्वों में डिवाइड की गई है विभाजित की गई है अगनी प्रत्वी वायू और जल अगनी तत्वी तीन राशियां मेश श्रिंग और धनू राशी आज आप मुनाफ़का मा सकते हैं दो से ती मितन तुला और कुम राशियां हैं तीन से चार बज़े के बीच में अत्रिक साब्धानी रखिए करक वरश्रिक और मीन राशि आज आप मुनाफ़क कमा सकते हैं लेकिन एक से दो बज़े के बीच में बड़ा निन्यने लेने से बचें ये ता राशियों के आदार पर नफ प्रेमाकरन दिया था और यही कहा था इस साल अलग-अलग संसाएं अलग-अलग असोशेशन का अलग-अलग गवार सीट के ओपर उत्पादन या का लक्ष बताया जा रहा है लेकिन हमारे अनुमान के साब से 25-30 लाग बुरी का उत्पादन होने की संभावना है लेकिन ये 25- 30 लाग बुरी बजारों में आएगी इस पर एक संशे है क्योंकि किसान संभव पर इन भावों पर मार्केट प्राइस के ओपर अभी गवार सीट को बेचने के मूड में मुझे नहीं लगता है दोस्तो जो भी किसान बंदू है या छोटे व्यापारी या बड़े व्यापार हम आपको इस चैनल पर दे रहे हैं इसके तरिक आज हल्दी के अंदर भी तेजी की संभावनाय बन सकती है पर आज लगातार तेजी दर्ज कर रहा है इसका अगरी मनुमान हम आपको एक से डिड़ मैने पहले दे चुके हैं दोस्तो अब शेर बजार में क्या संभावना बन सकती है शेर बजार के अंदर गिरावट पर बजार कुल सकते हैं लेकिन इंडेक्स यानि सेंसर्क्स और निफ्टी पर ध्यान ने रखकर यदि आप ध्यान रखेंगे इस सेक्टर यानि इंड़स्ट्री बेस पे तो ज़्यादा बहतर होगा आज आप नज़र रखिए ऑट टाटा मोटर्स पे नज़र रखी जा सकती है आईशर मोटर पे नज़र रखी जा सकती है वेदानता और हिंडालकों पे भी नज़र रखी जा सकती है पूरे विश्व में बिजलीस का संकट बहुत तेज चल रहा है अताय पावर कंपनियों पर भी नज़र रखी जा सकती है इसमें टाटा पावर प्रमुख है इसके अतरिक शुगर कम्पनियां यानि शक्कर के छेतर की कम्पनियों में भी नजर रखी जा सकती है दोस्तों एक बार पुने संच सुनें अधी आप अलफब्धी यानि इंट्रडे के ट्रेडर्स हैं तो आयावा मुनाफ़ा तुरंद बुक कर लें और यदि आप मध्यम और लंबी अधी के निवेशक हैं तो अधी आपको सौर शेर खरीते हैं तो पच्चिस पच्चिस करके चार बार धहरेपूर्वक खरीदें और गिरावट में ही अधी निवेश करें तो बहतर रहेगा और उप्री भाव पर आने पर तुरंट मुनाफ़ा वसुल कर लेना ये समझदार निवेशक की खासियत हैं एक और महतवपुन बाद ये सभी जानकरिया आपको Financial astrology एवं fundamental analysis के अधार पर दी जा रही है और महज एक सूचना मात्र है एक research मार्थ है कोई भी बड़ा निड़ने लेने से पहले आप अपना स्वयम का विवेक अध्यन और अपने सलाकार से भी सला ले सकते हैं ये ता शेर बजार के ओपर आज का आकलन अब non-aggro communities के अंदर क् संभावनाएं बन सकती हैं Financial astrology एवं fundamental analysis के अधार पर आज बुलियन यानि सोने चांदी के अंदर टेजी की संभावनाओं से इंकार नहीं किया जा सकता दोस्तों आपको ये शो कैसा लगता है comments में अवश्य अपनी राय लिखें याद रखिए आपके comments हमें motivate करते हैं प्रेरि कर सकें all the very best good luck happy trading